हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है SRG TIUTION की एक नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम Electrochemistry का One shot revision करने वाले हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस चैप्टर में जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ होंगी उसको हम थोड़ा टाइम लेके डिस्कस करेंगे, और जो चीज़ कम इम्पोर्टेंट होगी, जिसको सिर्फ आपको पता होना चाहिए जिसके बारे में, उन चीज़ों को हम थोड़ा फास्ट पेज में कवर करेंगे ताकि वीडियो का ड्यूरेशन ज़्यादा लंबा ना हो और आपका जो भी इम्पोर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन और NEET एग्जामिनेशन में, वो भी आपको अच्छे से समझ आए। तो बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, जिसका नाम है Electrochemistry. सबसे पहले आपको Electrochemistry के बारे में पता होना चाहिए कि इसमें हम पढ़ते क्या हैं। Electrochemistry में हम पढ़ते हैं कि हम कैसे इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके, कैसे इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके हम कोई केमिकल रिएक्शन करा सकते हैं। एक चीज़ तो हम ये पढ़ते हैं Electrochemistry में, और दूसरी और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज़ हम पढ़ते हैं वो ये है कि किसी भी केमिकल रिएक्शन से, किसी भी केमिकल रिएक्शन से हम कैसे इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं। ठीक है, ये हम पढ़ते हैं Electrochemistry में। इसीलिए जब आप Electrochemistry को तोड़ोगे तो इसका मतलब निकल के आता है इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रिसिटी एंड chemistry मतलब केमिकल्स। ठीक है, तो ये Electrochemistry का मतलब है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले बात करते हैं कंडक्टर्स की। आपको पता है कंडक्टर्स वो होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, यानी इलेक्ट्रिसिटी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने में मदद करते हैं या करंट को ट्रैवल करने में मदद करते हैं। अब कंडक्टर हमारे पास दो तरीके के होते हैं, metallic conductor, electrolytic conductor. Metallic conductor क्या होते हैं? जो मेटल के कंडक्टर होते हैं, जैसे सिल्वर, कॉपर, आयरन। ठीक है, ये सब क्या है? मेटेलिक कंडक्टर हैं। इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं और फ्री इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट से जो इलेक्ट्रिसिटी है ये कंडक्ट करते हैं। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की, ये क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर वो कंडक्टर होते हैं जिनकी जो मूवमेंट है वो आयन की वजह से, मतलब उनके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, इलेक्ट्रिसिटी जो कंडक्ट होती है वो आयंस की मूवमेंट से होती है। किसकी मूवमेंट से? आयंस की मूवमेंट से। तो जो भी हमारे इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो हमारे इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर होते हैं, जैसे NaCl, Na2SO4, यहाँ पे आपको पता होगा Na plus Cl negative बनता है, तो Na plus और Cl negative की मूवमेंट से ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, तो इन्हें हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक कंडक्टर। अब मेटेलिक कंडक्टर और इलेक्ट्रिक कंडक्टर में कुछ डिफरेंसेस मैंने लिखे हैं जो आपको पता होने चाहिए, जैसे कि मेटेलिक कंडक्टर में कोई भी मास फ्लो नहीं करता, ठीक है, इलेक्ट्रिक कंडक्टर में मास फ्लो करता है क्योंकि Na plus move कर रहा है, Cl negative move कर रहा है, ठीक है, और मेटेलिक कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है और वो भी मेटल के अंदर ही रहता है, तो हम मानते हैं कि वहाँ पे मास फ्लो नहीं हो रहा, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कंडक्ट, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर में हम मानते हैं कि मास फ्लो हो रहा है। मेटेलिक कंडक्टर में सिर्फ और सिर्फ फिजिकल चेंजेस होते हैं क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हो रही है और कुछ नहीं हो रहा, लेकिन इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर में फिजिकल और केमिकल चेंजेस दोनों होते हैं। फिजिकल चेंजेस आप देखोगे रिडक्शन, सॉरी स्टेट चेंज होती है, एक्वस फॉर्म में जाते हैं, सॉलिड फॉर्म में आते हैं और केमिकल रिएक्शंस भी होती हैं। तो फिजिकल और केमिकल दोनों तरीके के चेंजेस देखे जाते हैं। मेटेलिक कंडक्टर की बात करें तो यहाँ पे जो conductivity होती है, जिसे हम कंडक्टिंग पावर कहते हैं, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर के। क्यों? होता क्या है, टेम्परेचर बढ़ाने पे रेजिस्टिविटी बढ़ती है और रेजिस्टिविटी बढ़ने पे रेजिस्टेंस बढ़ता है, जिसके बढ़ने से जो conductivity है वो डिक्रीज हो जाती है। ये आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो। और अगर हम बात करें इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की, तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर के लिए जो कंडक्टिंग पावर होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर के। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब हम टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो जो आयंस का फॉर्मेशन है वो बढ़ जाता है, Na plus C L negative और तेज़ी से टूटने लगता है, ठीक है। तो आयंस ज़्यादा बनते हैं तो कंडक्टिंग पावर इंक्रीज हो जाती है। मेटेलिक कंडक्टर की बात करें तो ये फराडे लॉ को फॉलो नहीं करता, यानी फराडे लॉ यहाँ पे वैलिड नहीं है। और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की बात करें तो ये फराडे लॉ को वैल-, फराडे लॉ को फॉलो करता है, यानी फराडे लॉ यहाँ वैलिड है। अब ये फराडे लॉ क्या होता है ये हम आगे इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम सबसे पहले बात करते हैं फैक्टर्स की जो conductivity पे अफेक्ट डालते हैं, किसके, इलेक्ट्रोलाइट की। यहाँ पे इस चैप्टर में हम मेन बात करेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर के बारे में। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं, फैक्टर जो अफेक्ट डालते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर पे। सबसे पहला है solute solute interaction. Solute solute interaction में क्या होता है, higher is solute solute interaction, lower is conductivity because there is less free to move. देखो सॉल्यूट सॉल्यूट इंटरेक्शन से यहाँ पे क्या मतलब है, सॉल्यूट सॉल्यूट इंटरेक्शन से यहाँ पे मतलब है कि मान लो आप दो दोस्त हो, एक आप दोस्त हो, एक आपका दोस्त है, ठीक है। मान लो जैसे एक राहुल हो गया, एक सोन-, सोनू हो गया, ये दो दोस्त हैं, ठीक है। अब अगर इनके बीच में बहुत गहरी दोस्ती है, इनके बीच में बहुत गहरी दोस्ती है, तो ये जहाँ भी जाएंगे एक दूसरे के साथ जाएंगे। या आपने भी देखा है आपकी जो दोस्त के साथ दोस्ती होती है तो आप दोनों जहाँ जाते हो साथ में जाते हो, ठीक है, अगर आप उसके बचपन से लंगोटिया यार हो तो। लेकिन अगर आप लंगोटिया यार नहीं हो तो आप अलग-अलग भी जा सकते हो। लेकिन हम मान रहे हैं कि राहुल और सोनू क्या है, एक दूसरे के बहुत पक्के मित्र हैं, लंगोटिया यार हैं। तो राहुल जहाँ भी जाता है सोनू को लेके जाता है, सोनू जहाँ भी जाता है राहुल को लेके जाता है। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि अगर दो सॉल्यूट के बीच में इंटरेक्शन ज़्यादा होगी, उनके बीच में रिलेशनशिप अच्छे होंगे, तो वो ज़्यादा एक जगह से दूसरी जगह पे मूव नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब क्या है कि मान लो राहुल अगर यहाँ से इधर जा रहा है और सोनू यहाँ से इधर जा रहा है, तो ये दोनों नहीं जा पाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनके बीच में इंटरेक्शन ज़्यादा है। तो अगर सॉल्यूट सॉल्यूट इंटरेक्शन ज़्यादा है तो conductivity कम है।
अब सेकंड फैक्टर आता है सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन का, यानी सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में कैसा इंटरेक्शन है। अब मान लो कि NaCl थे, ठीक है, इसके बीच में हमने पानी डाल दिया, पानी ने क्या Na plus Cl negative को तोड़ दिया, ठीक है। अब मान लो अगर क्या है, वाटर आपको पता है H2O क्या देता है, OH नेगेटिव और H plus देता है। अब होता क्या है कि ये जो सोडियम होता है ना, इसके चारों तरफ ये वाटर के मॉलिक्यूल्स आ जाते हैं, इसके चारों तरफ वाटर के मॉलिक्यूल या OH नेगेटिव के मॉलिक्यूल आके इसको घेर लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया है कि एक Na plus है, इसके चारों तरफ OH माइनस आ गए। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं हाइड्रेशन। जितना ज़्यादा हाइड्रेशन होगा उतनी ही ज़्यादा आयोनिक मोबिलिटी होगी, सॉरी उतनी ही कम आयोनिक मोबिलिटी होगी। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो हाइड्रेशन होने की वजह से साइज कितना बड़ा हो गया, ये पूरा आप देखो एक साइज बन गया हाइड्रेशन ज़्यादा होने की वजह से। अब अगर मैं आपसे कहता हूँ एक पतला आदमी है, एक पतला आदमी है, एक मोटा आदमी है, ठीक है, 100 मीटर की रेस में कौन सबसे पहले पहुंचेगा? तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि जो पतला आदमी है वो ज़्यादा तेज़ी से पहुंच जाएगा। क्यों? क्योंकि मोटा आदमी भाग ही नहीं पाएगा। आप, आपका कोई दोस्त हो जो आपसे थोड़ा हेल्थी हो और आपका एक दोस्त हो या आप हो, ठीक है, आप दोनों रेस लगाना, तो देखना जो आपका हेल्थी दोस्त है वो आपसे हार जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका साइज इतना ज़्यादा है कि वो ज़्यादा तेज़ी से दौड़ नहीं पाएगा, तो आयोनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी सेम केसेस में। तो साइज के सो ये तो बात हो गई कि अगर हाइड्रेशन ज़्यादा है तो मोबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन अब हमको ये कैसे पता चलेगा कि हाइड्रेशन उस कंपाउंड की या उस इलेक्ट्रोलाइट की कम है या ज़्यादा है? तो ये जो हाइड्रेशन होता है या सॉल्वेशन भी बोलते हैं इसे हम, ठीक है, इसको हम सॉल्वेशन भी बोलते हैं, याद रखना। तो जो हाइड्रेशन या सॉल्वेशन होता है वो साइज के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। किसी भी आयन का, किसी भी आयन का जितना छोटा साइज होगा उसका हाइड्रेशन, उसका हाइड्रेशन उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। तो लिथियम की अगर हम बात करें, लिथियम का सबसे छोटा साइज है, फिर सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, ठीक है। तो इसमें देखो जैसे हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं साइज इंक्रीज कर रहा है, साइज इंक्रीज कर रहा है तो हाइड्रेशन डिक्रीज कर रही है, और हाइड्रेशन डिक्रीज कर रही है तो आयोनिक मोबिलिटी बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि हाइड्रेशन जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आयोनिक मोबिलिटी के। ये तभी आपको दिखानी होगा। अब देख लो कि अगर लेफ्ट टू राइट साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ने की वजह से हाइड्रेशन डिक्रीज कर रहा है, क्यों? क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और हाइड्रेशन डिक्रीज कर रहा है तो आयोनिक मोबिलिटी इंक्रीज कर रही है। या आप ये भी कह सकते हो कि जो साइज होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, आयोनिक मोबिलिटी के। जैसे जैसे देखो साइज बढ़ रहा है वैसे वैसे आयोनिक मोबिलिटी भी बढ़ रही है। किसके केस में? सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन के केस में। अब हम बात करते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की।
स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का क्या इफेक्ट होता है? As concentration increase, number of ion increase and electrolyte conductance increase. देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को जैसे ही आप पानी में छोड़ोगे, एच टू ओ में छोड़ोगे, वो अनायन और कटायन में टूट जाएगा। क्या होगा? अनायन और कटायन में टूट जाएगा तुरंत के तुरंत। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की ये प्रॉपर्टी होती है कि वो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं। कंप्लीटली डिसोसिएट होने का मतलब क्या है कि अगर आपने पाँच मॉलिक्यूल डाले हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के, तो वो पांचों के पांचों टूट जाएंगे और क्या बना देंगे, पांच अनायन बना देंगे, पांच कटायन बना देंगे। ठीक है, तो जैसे जैसे आप कंसंट्रेशन इंक्रीज करोगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की, conductivity क्या बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, वीक इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो होता क्या है, for weak electrolyte as concentration decrease, यहाँ पे याद रखना concentration decrease on dilution, dilution, dilution का मतलब क्या होता है, उसमें पानी डालना, पानी की अमाउंट को बढ़ाना। ठीक है, पानी के अमाउंट को बढ़ाना डाइल्यूशन कहते हैं, और डाइल्यूशन का मतलब ही होता है कंसंट्रेशन को डिक्रीज करना। तो जो अल्फा होता है वो इंक्रीज कर जाता है। अल्फा क्या होता है? अल्फा होता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। अल्फा क्या होता है? Degree of dissociation. अब ये डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होता है? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का मतलब होता है कि मान लो आपने एक पानी में पांच मॉलिक्यूल डाले, कितने मॉलिक्यूल डाले? पांच मॉलिक्यूल डाले किसी भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ओ सॉरी वीक इलेक्ट्रोलाइट के, और इसमें से सिर्फ दो ही टूटे, इसमें से सिर्फ दो ही टूटे, तो इनका जो रेशियो होगा कि कितने इलेक्ट्रोलाइट टूटे अपॉन में कितने इलेक्ट्रोलाइट हमने डाले, इसी को हम बोलते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। तो ये जो अल्फा है ये इंक्रीज करता है जब आप डाइल्यूशन करते हो, यानी जब पानी की मात्रा ज़्यादा करते हो। तो जब आप डाइल्यूशन करोगे तो अल्फा इंक्रीज होगा, अल्फा इंक्रीज होगा तो क्या होगा, आयन का जो फॉर्मेशन होगा वो ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से जो कंडक्टेंस है वो भी इंक्रीज कर जाएगी। तो याद रखना स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में जो कंसंट्रेशन होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस के, और वीक इलेक्ट्रोलाइट में इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। टेम्परेचर की इफेक्ट की बात करें तो टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस के। टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस के। जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे इलेक्ट्रोलाइटिक conductivity बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आयंस एक दूसरे से अच्छे से सेपरेट होंगे और फ्री टू मूव होंगे, तो इलेक्ट्रोलाइटिक conductivity बढ़ जाएगी। जैसे अगर आप एक तवे को गर्म करो और उस पर क्या करो, इधर खुद बैठ जाओ, इधर अपने दोस्त को बिठा दो, तो दोनों उछल के दूसरी डायरेक्शन में भागोगे। ठीक है, या हो सकता है एक ही डायरेक्शन में भागोगे और बड़ी तेज़ी से भागोगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आप फ्री टू मूव हो और आपको नीचे से हीट महसूस हो रही है। ठीक है, ये जस्ट जोक के लिए है, ये इस पर एक्सपेरिमेंट करने मत लग जाना कि तवे पे ही बैठ जाओ। ठीक है, तो बस आपको क्या याद रखना है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इलेक्ट्रोलाइटिक conductivity भी बढ़ेगी।
अब हम conductivity से रिलेटेड कुछ टर्म्स पढ़ लेते हैं, जैसे कि रेजिस्टेंस। आप सभी को बचपन से पता है रेजिस्टेंस होता क्या है, किसी चीज़ को रोकने की क्षमता को हम क्या बोलते हैं, resistance. It is directly proportional to length of object, ये ऑब्जेक्ट की लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसके क्रॉस सेक्शन एरिया के। तो ये यहाँ पे इक्वेशन बनती है, जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटता है तो एक कांस्टेंट आता है, ठीक है, जो होता है हमारा रो, जिसको हम रेजिस्टिविटी कहते हैं। क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी कहते हैं। रेजिस्टेंस की जो यूनिट होती है वो होती है ओम। अब बात करते हैं रेजिस्टिविटी की। रेजिस्टिविटी यहाँ पे इन्वर्सली प्रपोज, मतलब आप रिलेशन देख सकते हो, और ये जो रेजिस्टिविटी होती है ये डिपेंड करती है किस पे, जो भी ऑब्जेक्ट है उस पे। इसकी यूनिट ओम सेंटीमीटर होती है। Resistivity of a substance is its resistance when it is 1 meter long and its area of cross section is 1 meter square. देखो, अगर इस एरिया को मैं 1 रख दूं और इस लेंथ को मैं 1 रख दूं तो यहाँ पे रेजिस्टिविटी किसके बराबर आ गई, रेजिस्टेंस के बराबर आ गई। वही चीज़ यहाँ पे बताई है कि रेजिस्टिविटी जो होती है किसी भी सब्सटेंस की वो उसके रेजिस्टेंस के बराबर होती है जब उसकी लेंथ 1 मीटर हो और उसका क्रॉस सेक्शन एरिया भी 1 मीटर स्क्वायर हो। अब बात करते हैं किसकी, कंडक्टेंस की। कंडक्टेंस क्या होता है, इसको जी या फिर सी से रिप्रेजेंट करा जाता है। It is a reciprocal of resistance, ये रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल होता है। तो रेजिस्टेंस का वन, वन बाई मतलब कंडक्ट, कंडक्टेंस क्या हो गया, वन बाई आर हो गया। इसका फॉर्मूला लिखना चाहो तो आर क्या होता है, रो एल अपॉन ए, यहाँ पे उल्टा कर दो क्या हो जाएगा, ए रो अपॉन एल, ठीक है, ये आ जाएगा। यूनिट क्या होती है, पर ओम, या फिर इसे एम एच ओ यानी मो या फिर साइमंस भी कहते हैं, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ते हैं conductivity. Conductivity को हम स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी कहते हैं, ठीक है। जैसे रेजिस्टिविटी थी वैसी conductivity है। Conductivity क्या है, इनवर्स होती है रेजिस्टिविटी की, ठीक है। यहाँ पे इसका फॉर्मूला लिख दिया है हमने। अब यहाँ पे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है एल बाई ए। ये जो लेंथ अपॉन एरिया का रेशियो होता है इसको हम बोलते हैं सेल कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, सेल कांस्टेंट बोलते हैं। Not change on changing electrolyte. अगर मैं इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन को चेंज कर देता हूँ, जैसे मान लो ये एक कंटेनर है, इसके अंदर मैंने कोई रॉड डाली, ठीक है, और यहाँ पे एक सॉल्यूशन है, तो अगर मैं इस सॉल्यूशन को चेंज कर देता हूँ, इस इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन को चेंज कर देता हूँ, तो भी जो सेल कांस्टेंट है वो चेंज नहीं होगा, सेल कांस्टेंट चेंज नहीं होगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है।
conductivity को हम एक और तरीके से डिफाइन कर सकते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यूज़ होता है। Current of all the ion present in 1 ml of solution is called conductivity. मतलब जैसे ये मान लो कोई कंटेनर है, ठीक है, अब इस कंटेनर में हमने कुछ एक एम एल क्या करा, एक एम एल कोई भी सॉल्यूशन डाल दिया, एक एम एल कोई भी सॉल्यूशन डाल दिया। अब इस एक एम एल सॉल्यूशन में जितने भी आयन्स हैं, जैसे मान लो यहाँ पे 10 आयन्स हैं, कितने आयन हैं, 10 आयन हैं। इन 10 आयन की वजह से जो भी करंट होगा, ठीक है, जो भी करंट होगा उसी को हम बोलेंगे conductivity. Current of all the ion present in 1 M L of solution is called conductivity. Unit क्या है, पर ओम पर सेंटीमीटर या फिर साइमन पर सेंटीमीटर, ठीक है, दोनों तरीके से आप यूनिट दिखा सकते हो। अब इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जो है Molar conductivity. इसको थोड़ा अच्छे से समझना। What is molar conductivity? Current of all ion when 1 mole of electrolyte dissolve in V M L of solution. जब मैं किसी भी 1 एम एल इलेक्ट्रोलाइट को, 1 एम एल इलेक्ट्रोलाइट को वी एम एल के सॉल्यूशन में डालता हूं तो उसकी वजह से जो करंट आएगा उसको हम बोलेंगे Molar conductivity. यहाँ पे सबसे ज़्यादा समझो इंपॉर्टेंट क्या है कि इसको मोलर क्यों बोल रहे हैं। इसको मोलर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो इलेक्ट्रोलाइट की हम कंसंट्रेशन ले रहे हैं वो 1 मोल है, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, Molar conductivity बोल रहे हैं। इसको ऐसे समझ सकते हो कि ये कोई कंटेनर है, इसके अंदर वाटर डला हुआ है पहले से, ठीक है, वाटर डला हुआ है। अब मैंने इसके अंदर एक मोल क्या करा, इसके अंदर एक मोल NaCl डाल दिया, तो ये टूट जाएगा Na plus Cl negative में, और इसका जो पूरा वॉल्यूम है वो कितना हो गया, वी एम एल हो गया। एम एल में लिख रहे हैं क्योंकि हम जो न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं वो एम एल में होता है, ठीक है, तो वी एम एल इसका वॉल्यूम हो गया। तो यहाँ पे ये बता रहा है कि Molar conductivity क्या है। इस वी एम एल में इस एक मोल NaCl के डालने की वजह से जो करंट आया उसी को हम बोलेंगे Molar conductivity, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला कैसे होगा, इसका फॉर्मूला देखो मैंने आपको बताया, इसका फॉर्मूला हो जाएगा कापा। अब ये कापा क्या है, ये कापा है conductivity. क्या है ये, conductivity इनटू में वॉल्यूम इन एम एल। अब बोलोगे कि आपकी ये आया कैसे, देखो ये ऐसे आया कि अभी हमने conductivity पढ़ी थी। conductivity क्या थी कि एक एम एल में, एक एम एल में कितने आयन प्रेजेंट है, उनकी वजह से जो करंट आएगा, एक एम एल में जितने भी आयन प्रेजेंट है उनकी वजह से जो भी करंट आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम conductivity बोलेंगे। तो यहीं पे हमने क्या करा, इसी को हमने मल्टीप्लाई कर दिया वी एम एल से, क्योंकि यहाँ पे एक एम एल नहीं है, यहाँ पे वी एम एल सॉल्यूशन है, तो उसको हमने वी एम एल से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये Molar conductivity आ गई, ठीक है। अब अगर मैं वी एम एल को चेंज करूं तो ये आएगा थाउजेंड बाई एम। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एम एल है। जैसे आपको पता होगा मोलैरिटी क्या होती है, number of mole of solute present in V M L of solution into में थाउजेंड, ये होता है, ठीक है। अब आपको पता है एन बी वन है, ठीक है, और आपको वी एम निकालना है, तो वी को ऊपर भेजोगे, यहाँ पे क्या आ जाएगा थाउजेंड बटा एम, एन बी तो वन है। अब बोलोगे वन कहाँ से आया, ये देखो यहाँ से आया, वन मोल सॉल्यूट ले रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको जो conductivity का फॉर्मूला है ये याद रखना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इस Molar conductivity की यूनिट क्या होगी। यूनिट होगी इसकी पर ओम पर मोल सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पे आगे मूव करते हैं, आता है equivalence conductivity. Equivalence conductivity board examination में नहीं पूछा जाता, ये NEET एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तब भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ। जैसे हमने वहाँ पे बात करी थी वन मोल की, यहाँ पे हम बात करते हैं वन ग्राम इक्विवेलेंट की, ठीक है। Current of all ion when one gram equivalent of electrolyte dissolve in V M L of solution. और जिस तरीके से वहाँ पे फॉर्मूला आया था, यहाँ पे भी ये फॉर्मूला आ जाता है। यहाँ पे एन क्या है, नॉर्मेलिटी है, ठीक है। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, पर ohm gram per equivalent centimetre square. अब रिलेशन Molar conductivity और इक्विवेलेंट conductivity में क्या होता है, तो ये डेरिवेशन आपको नहीं, आपको सिर्फ रिलेशन याद रखना है कि जो Molar conductivity होती है वो बराबर होती है इक्विवेलेंस conductivity इनटू में एन फैक्टर। अब आप बोलोगे कि एन फैक्टर कहाँ से आता है, तो जो बच्चे NEET का एग्जामिनेशन देंगे उन्हें इलेवेंथ भी पढ़नी होती है, और इलेवेंथ में जब आप रिडॉक्स चैप्टर पढ़ते हो तो वहाँ पे एन फैक्टर आपको निकालना सिखा दिया जाता है। अब हम बात करते हैं variation of molar conductivity and equivalence conductivity with concentration. तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए। किसके लिए? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए। तो देखिए स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए एक इक्वेशन दी जाती है जिसको हम बोलते हैं डीबे हेक्कल इक्वेशन। इसमें ये क्या बताता है कि जो Molar conductivity होती है किसी एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन पे, वो इक्वल होती है डेल, डेल एम इन्फिनिटी। इसको हम अगर बोलना चाहें तो इसको हम बोलते हैं molar conductivity at infinite dilution. Infinite dilution का मतलब क्या है? इन्फानाइट डाइल्यूशन का मतलब है जब पानी बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, पानी बहुत ही ज़्यादा है, माइनस में बी रूट सी। इसका जब आप ग्राफ बनाते हो तो वो ग्राफ कुछ ऐसा आता है। ग्राफ ऐसा क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे स्लोप देखो नेगेटिव आ रहा है, ठीक है, इसलिए डिक्रीजिंग आता है। तो यहाँ पे बताया जाता है on dilution force of attraction between opponent ion decreases. जब हम बहुत ज़्यादा पानी डालते रहते हैं, डाइल्यूशन करते रहते हैं, तो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है दो आयंस के बीच में, जैसे Na प्लस है सी एल नेगेटिव है, ठीक है। मैं पानी डालता जा रहा हूँ, डालता जा रहा हूँ, डालता जा रहा हूँ, तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी क्या होती जाएगी, घटती चली जाएगी, घटती चली जाएगी, जिसकी वजह से ये मूव करने के लिए फ्री हो जाएंगे। क्योंकि जब दो जने के बीच में अट्रैक्शन नहीं है, ठीक है, तो आप एक दूसरे से फ्री हो मूव करने के लिए। तो जब आप फ्री हो तो conductivity भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सो, अब आप बोलोगे कि अभी आप यहाँ पे बोल रहे हो कि conductivity इंक्रीज हो रही है और यहाँ पे आपने ग्राफ बनाया conductivity डिक्रीज हो रही है। तो देखो मैंने बोला है conductivity इंक्रीज होगी जब डाइल्यूशन बढ़ेगा। डाइल्यूशन बढ़ने का मतलब क्या होता है, डाइल्यूशन बढ़ने का मतलब होता है कंसंट्रेशन का डिक्रीज होना, ठीक है। कंसंट्रेशन का डिक्रीज होना क्या होगा, conductivity बढ़ेगी। तो देखो कंसंट्रेशन इधर बढ़ रही है और इधर घट रही है, तो इधर देखो अगर कंसंट्रेशन घट रही है तो इस ग्राफ को भी उल्टा देखो, conductivity बढ़ रही है, Molar conductivity सॉरी बढ़ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ग्राफ आपको देखना है। अब हम बात कर लेते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की। इसको मैं इसलिए टाइम लेके समझा रहा हूँ क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम बात कर रहे हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की। In case of weak electrolyte, as dilution increase, degree of dissociation increase, due to which number of ion increase and molar conductivity also increase. अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है ये, यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर हम वीक इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो अभी मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए जैसे जैसे हम डाइल्यूशन करते हैं, जैसे जैसे हम डाइल्यूशन करते हैं तो अल्फा बढ़ता है, अल्फा बढ़ता है तो आयंस बढ़ते हैं, और आयंस बढ़ेगी तो Molar conductivity भी क्या हो जाएगी, Molar conductivity भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। In case of weak electrolyte, as dilution increases, degree of dissociation increase, due to which number of ion increase and molar conductivity also increase. ठीक है, अब हम बात करते हैं variation of conductivity with dilution. अभी जो हमने पीछे पढ़ा वो था Molar conductivity, कान खोल के सुनो, अभी जो हमने पीछे पढ़ा वो था Molar conductivity. अब हम जो बात करेंगे वेरिएशन की वो है conductivity की। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की। In case of strong electrolyte, number of ions in 1 ml decrease, therefore conductivity decrease. देखो समझो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का समझो कि क्या इफेक्ट होता है डाइल्यूशन के साथ। ये कंटेनर था, इसमें हमने कुछ सॉल्यूशन ले रखा था और इसमें हमने कुछ इलेक्ट्रोलाइट डाल रखे थे, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। अब जब हमने इसमें पानी डाला, पानी डालने की वजह से क्या होगा, जो वॉल्यूम है इस सॉल्यूशन का वो बढ़ेगा, लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन हमने उतनी ही रखी है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को फालतू नहीं डाला। तो क्या होगा, जब हमने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट यानी सॉल्यूट की कंसंट्रेशन को फिक्स कर रखा है लेकिन हम पानी और ज़्यादा डालते जा रहे हैं, तो जो एक एम एल में आयंस का नंबर होगा वो डिक्रीज कर जाएगा। क्यों? क्योंकि आयन तो हम डाल नहीं रहे हैं, सिर्फ पानी डाल रहे हैं। पानी डाल रहे हैं तो वॉल्यूम बढ़ रहा है और वॉल्यूम बढ़ने की वजह से एक एम एल में जो आयंस का नंबर होगा वो डिक्रीज कर जाएगा। तो आयंस का नंबर अगर एक एम एल में डिक्रीज कर जाएगा तो conductivity भी डिक्रीज कर जाएगी। क्यों? क्योंकि conductivity क्या होती है कि एक एम एल में जो भी आयन प्रेजेंट होंगे उसकी वजह से जो भी करंट होगा वो conductivity कहलाएगी। तो एक एम एल में आयन कम हो रहे हैं तो करंट भी कम बनेगा, तो conductivity कम हो जाएगी। अब हम बात करते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की। In case of weak electrolyte on dilution number of ion increases but total number of ion in 1 ml decrease, means conductivity decrease. अब यहाँ पे समझो, यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि मान लो यहाँ पे पहले कोई सॉल्यूशन था, ठीक है, मैंने डाइल्यूशन करा, डाइल्यूशन करा तो पहले तो क्या हुआ, दो आयंस टूटे, दो आयंस टूटे, चार आयन बने, मतलब दो NaCl टूटे तो चार N S मतलब आयंस बन गए, ठीक है। अब मैंने और पानी डाला, अब मैंने क्या करा, और पानी डाला, और ये मैंने टोटल पहले पाँच डाले थे, अभी भी पाँच क्या है NaCl के मॉलिक्यूल डाल रखे हैं, जिसमें से दो टूट चुके हैं और दो ने टूट के चार आयंस बनाए। अब यहाँ पे मान लो तीन टूट गए, ठीक है, तीन टूट गए और छः बने। तो यहाँ पे होता क्या है कि आयंस का नंबर तो बढ़ता ही है, लेकिन ये जो अल्फा बढ़ता है ना, ये बहुत धीरे-धीरे बढ़ता है, यानी आप बहुत ज़्यादा पानी डालो तो जाके ये थोड़ा सा बढ़ेगा। तो इसकी वजह से क्या होता है, ओवरऑल अगर हम बात करें तो एक एम एल में जो आयंस का नंबर है वो डिक्रीज कर जाता है। इसका मतलब क्या है कि conductivity डिक्रीज कर जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं kohlarousch law की। kohlarousch law क्या होता है? kohlarousch law को हम पूरा नाम देते हैं Kohlrausch law of independent migration of ion. ये हमें बताता है कि जो भी लिमिटिंग Molar conductivity होती है एक इलेक्ट्रोलाइट की, उसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं as a sum of individual contribution of anion and cation of electrolyte. मतलब क्या है कि जैसे मान लो कोई एक इलेक्ट्रोलाइट है ए एक्स बी वाई, ठीक है, ये एक इलेक्ट्रोलाइट है, तो मैं कह रहा हूँ इस इलेक्ट्रोलाइट की जो लिमिटिंग Molar conductivity होगी वो इसके अनायन के और इसके कटायन के द्वारा जो conductivity हो रही होगी उसके सम के बराबर होगी। ये हमें बताता है kohlarousch law। मतलब क्या है ये, ये सिंपल सा समझो, ये ये कहता है कि 10 को मैं 6 प्लस 4 भी लिख सकता हूँ, ठीक है, और 12 को मैं 6 प्लस 6 भी लिख सकता हूँ। अब ये 10 क्या है, ये किसी इलेक्ट्रोलाइट की conductivity है। क्या है ये, किसी इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग Molar conductivity है।
और ये जो छः आया है ये अनायन की वजह से conductivity आई है या कटायन की वजह से आई है, और ये चार क्या है, ये अनायन की वजह से या कटायन की वजह से आई है। ठीक है, ये चीज़ बताता है kohlarousch law. जैसे कि अगर मैं NaCl की लिमिटिंग Molar conductivity लिखता हूँ तो वो सोडियम आयन के लिमिटिंग Molar conductivity के और क्लोरीन आयन के लिमिटिंग Molar conductivity के बराबर होगी। ठीक है, ये बोलता है ये। अब हम बात करते हैं degree of dissociation. Degree of dissociation मैंने आपको पहले भी बताया था। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होता क्या है, वैसे तो अगर हम नॉर्मल बात करें तो ये होता है कि आपने कितने सॉल्यूट के मोल डाले और उसमें से कितने, अ, डिसोसिएट हो गए। सॉरी, अल्फा होता है कि कितने मोल डिसोसिएट हो गए, सॉल्यूट के कितने मोल डिसोसिएट हो गए और टोटल मोल आपने कितने डाले। ठीक है, इसका रेशियो होता है डिग्री। लेकिन यहाँ पे हम किसके टर्म्स में बात कर रहे हैं, अ, Molar conductivity के टर्म में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है ये रेशियो है Molar conductivity at concentration C, किसी कंसंट्रेशन सी पे जो Molar conductivity है उसके, और इन्फानाइट डाइल्यूशन पे जो Molar conductivity है उसके। अब आपको पता है कि इन्फानाइट डाइल्यूशन पे जो conductivity है सबसे ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आयन अच्छे से टूटे हुए होंगे और पानी की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आयंस के बीच में कम होगा। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे बात करते हैं डिसोसिएशन कांस्टेंट की। यहाँ पे मैं लिखना भूल गया हूँ, सॉरी उसके लिए। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं dissociation constant for weak electrolyte. Dissociation constant for weak electrolyte, तो ये आप फॉर्मूला पढ़ते हो क्लास 11 थर्मोडायनेमिक्स में। ठीक है, थर्मोडायनेमिक्स में आप ये पढ़ते हो। तो यहाँ पे आप अल्फा की वैल्यू रखोगे तो ये पूरा सॉल्व करके ये रिलेशनशिप आता है। यहाँ से ज़्यादा कुछ क्वेश्चन पूछता नहीं है, लेकिन neet में हो सकता है कि ये रिलेशन पूछ ले, तो ये याद रखना कि ये आएगा कैसे, या आप ये डेरिवेशन भी करना आपको आना चाहिए। अब हम आगे बात करते हैं Electrode potential की। होता क्या है, देखो <coughs> सॉरी, मैंने कंटेनर के लिए लिया, इसके अंदर एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन डाला और इसमें एक इलेक्ट्रोड डाल दी। ये इलेक्ट्रोड किसी भी मेटल की हो सकती है, मैंने यहाँ पे जिंक मेटल की मानी है। ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट मैंने माना है जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन मैंने लिया है। अब यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती हैं कि इस <coughs> <coughs> सॉरी, थोड़ी सी मेरी हेल्थ ठीक नहीं है तो थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे दो कंडीशन हो सकती है कि ये अपने इलेक्ट्रॉन इसमें लूज कर दे या फिर यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन गेन करे, ठीक है। ये दो कंडीशन हो सकती है, तो दोनों कंडीशन की बात कर सकते हैं। जैसे देखो, जिंक की इलेक्ट्रोड थी, मेटल इलेक्ट्रोड थी, इसने अपने इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया, तो इसका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। आपको पता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन कहलाता है, ठीक है। इसको हम एम मतलब मेटल की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहें, अब ज़रूरी नहीं है कि जिंक हो, कुछ भी हो सकता है, तो इस तरीके से हमने रिप्रेजेंट कर दिया जनरलाइज फॉर्म में। या फिर हो सकता है कि यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन ले, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन को गेन करे, तो zinc two plus, zinc two plus plus two electron की जिंक सल्फेट जब टूटेगा तो ये अपने इलेक्ट्रॉन देगा, तो वहाँ पे जिंक बनेगा। तो आपको पता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन कहलाता है रिडक्शन, तो एम एन प्लस कुछ इलेक्ट्रॉन गेन करके मेटल की फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो electrode potential होता क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है। When electrode is placed in its own electrolyte, then tendency to lose electron or gain electron is known as electrode potential. मतलब क्या है कि जब हम किसी भी इलेक्ट्रोड को, जैसे मैंने जिंक के इलेक्ट्रोड को उसी के इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में डाला, तो अब उसकी जो कैपेसिटी होगी या उसकी जो कैपेबिलिटी होगी कि वो इलेक्ट्रॉन को लूज करता है या वो इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, उसी चीज़ को हम बोलते हैं electrode potential. क्या बोलते हैं? Electrode potential. तो electrode potential अब दो तरीके का होता है, कौन-कौन सा? एक होता है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, एक होता है रिडक्शन पोटेंशियल। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में क्या होगा कि जो इलेक्ट्रोड होगा वो अपने इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और रिडक्शन पोटेंशियल में इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा। तो यहाँ पे देखो, लूज कर रहा है तो एम से एम एन प्लस में गया, गेन कर रहा है तो एम एन प्लस से एम में गया, ठीक है। अब स्टैंडर्ड कंडीशन की बात करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात करते हैं। तो जब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को या रिडक्शन पोटेंशियल को हम स्टैंडर्ड कंडीशन में मेजर करते हैं, अब ये स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होती है, जब टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस हो, प्रेशर 1 एटीएम हो और जो कंसंट्रेशन हो इलेक्ट्रोलाइट की वो 1 मोल हो, तो हम इस ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल को स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल या फिर स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कहते हैं। कब? जब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल या रिडक्शन पोटेंशियल को स्टैंडर्ड कंडीशन में मेजर करा जाए। यूनिट क्या होती है भाई? यूनिट होती है इसकी वोल्ट। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो NEET एग्जामिनेशन, boardexam में हर जगह यहाँ से क्वेश्चन आता है, relation between Gibbs free energy on electrode potential, sorry relation between Gibbs free energy and electrode potential. Gibbs free energy और electrode potential में क्या रिलेशनशिप होता है। तो जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है वो इक्वल होती है माइनस में एन एफ ई नोड। अब ये एन एफ ई नोड इन सब के बारे में बात कर लेते हैं। एन है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस और गेन, कि कितने इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है कितने गेन कर रहा है। जैसे अभी हमने ऊपर जो एग्जाम्पल देखा था जिंक का, वहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा था, ठीक है, या दो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा था, तो एन दो हो जाएगा। फराडे कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है nine six five double zero coulomb. अब ये ई नोड क्या है? ई नोड देखो कुछ भी हो सकता है। अगर कोई इलेक्ट्रोड है किसी सॉल्यूशन में, वो ऑक्सीडेशन कर रही है तो ये हो जाएगा स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। अगर ये रोड रिडक्शन कर रही है यानी इलेक्ट्रॉन गेन कर रही है तो ये हो जाएगा standard electrode sorry standard reduction potential. और अगर ये पूरी एक सेल है, सेल का मतलब क्या है, इसका रिडक्शन हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल हो जाएगा। ये तीनों चीज़ें आपको क्वेश्चन में दी जाएंगी, आपको वहां से न्यूमेरिकल सॉल्व करना होगा। ये देखो E node standard reduction potential होगा जब सिर्फ रिडक्शन होगा, और स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल होगा जब रिडॉक्स रिएक्शन होगा, यानी एक पे एक पे रिडक्शन हो दूसरे पे ऑक्सीडेशन हो, ठीक है। इसको हम standard EMF of cell भी कहते हैं। लैटिमर डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है neet में, मतलब इसको आप शॉर्ट तरीका कह सकते हो क्वेश्चन को सॉल्व करने का। इसमें होता क्या है कि कोई आपको एक एलिमेंट दे दिया जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कंटिन्यूस घट रही है, और आपसे पूछ लेगा इनमें से कौन सी स्पीसीज, कौन सी स्पीसीज जो है वो, अ, क्या कहते हैं डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन शो करेगी। तो यहाँ पे सिर्फ याद रखो कि जब हम लेफ्ट हैंड से राइट हैंड मूव करेंगे, ठीक है, और ई नोड इंक्रीज कर जाए, ई नोड क्या कर जाए, इंक्रीज कर जाए, तो डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन होगी। ये 2018 में एक डायग्राम, एक क्वेश्चन आया था, एच बी ओ था शायद, आप देखोगे तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको। तो उसमें आप देखोगे कि जब लेफ्ट टू राइट जाओगे तो जब ई नोड इंक्रीज कर जाएगा तो उसी में डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन हो जाएगी। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा भी गया था कि किस स्पीसीज में डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन होगी, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो। अब हम बात करते हैं Electrochemical series की। Electrochemical series सबसे पहले है क्या? Series in which metal are arrange in increasing order of standard reduction potential from top to bottom. वो सीरीज जिसमें हमने मेटल को अरेंज किया है increasing order of their standard reduction potential, यानी टॉप टू बॉटम जब हम जाएंगे तो उनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, बढ़ेगा। उस पूरी सीरीज को हम बोलते हैं Electrochemical series. अब आप बोलोगे कि क्या ये Electrochemical series याद करनी है? जी हाँ, याद करनी है। बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनडायरेक्टली और डायरेक्टली। सबसे इंपॉर्टेंट एक जो neet में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि हाइड्रोजन का हम जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कह सकते हो, जो भी है, उसको जीरो मानते हैं, ठीक है।
और एक चीज़ और, अगर आपको क्वेश्चन में सिर्फ स्टैंडर्ड पोटेंशियल दे रखा है और नहीं बताया कि वो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है या रिडक्शन पोटेंशियल है, तो आप उसे स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ही मानोगे। कब? जब क्वेश्चन में नहीं गिवन। और अगर क्वेश्चन में गिवन है कि वो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, फिर तो वो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ही है। तो अब हम क्या करते हैं, Electrochemical series की बात करते हैं। यहाँ पे सबसे ज़रूरी top to bottom standard reduction potential increase करेगा, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले lithium, potassium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, manganese, zinc, chromium, iron, cadmium, cobalt, nickel, S N, P B, lead, hydrogen, copper, हमारा मरकरी, सिल्वर, गोल्ड, ठीक है। अब आप बोलोगे कि इसे याद कैसे करना है, तो देखो इसको याद करने की एक छोटी सी ट्रिक है। क्या है वो ट्रिक? अ, क्या है वो ट्रिक? वो ट्रिक है ली के काका ने, जहाँ पे ली क्या है लिथियम, के क्या है पोटेशियम, काका क्या है कैल्शियम, ने सोडियम, मांगी एमजी मैग्नीशियम, अलमारी यानी एल्युमिनियम, मनी यानी मैग्नीज, जमीन यानी जिंक, कार मतलब क्रोमियम, फ्रिज मतलब आयरन, कैडमियम मतलब, मतलब सीडी है ये, ठीक है, सीडी मतलब कैडमियम, को कोबाल्ट नहीं एनआई, स्नेह एसएन, प्रभा लिड यानी पीबी, ही एच कुटी सीयू, होगी मरकरी एचजी, आज एजी, फिर आऊ। अब इसको मैं पूरा इकट्ठे प्रोनाउंसिएशन करता हूँ। इसका पूरा इकट्ठा प्रोनाउंसिएशन क्या है? पूरा इकट्ठा प्रोनाउंसिएशन है ली के काका ने मांगी अलमारी, मांगी अलमारी, मनी, जमीन, कार, फ्रिज, ठीक है। मतलब ये आप समझ सकते हो कि एक कोई लड़की है जिसका नाम है स्नेह, सॉरी जिसका नाम है प्रभा। क्या नाम है? प्रभा नाम है। इसके जो पेरेंट्स थे वो रिश्ता लेके गए एक ली नाम के लड़के के पास, ठीक है। तो ली नाम के लड़के के पास रिश्ता लेके गए, तो इस ली ने क्या करा, दहेज मांगा। और दहेज में क्या क्या मांगा? दहेज में ली के काका ने मांगी अलमारी, मनी, जमीन, कार, फ्रिज, ठीक है। तो अब ये जो प्रभा थी ना, इनकी सीडी की शॉप थी। सीडी आप सभी जानते होंगे, कैसेट पहले बिकती थी, अब तो सब यूट्यूब पे ही चलता है। तो उन्होंने कहा कि आपको सीडी भी चाहिए, प्रभा के पेरेंट ने कहा आपको सीडी भी चाहिए। तो ली के काका ने कहा सीडी को नहीं स्नेह, सीडी को नहीं स्नेह, ठीक है। इतनी बात हो गई। अब प्रभा के घर वाले घर वापस आ गए और उन्होंने समझाया कि वो ये ये मांग रहे हैं, अलमारी, मनी, ज़मीन, कार, फ्रिज, ये सब मांग रहे हैं, इतना पैसा हमारे पास नहीं है तो हम ये शादी नहीं करेंगे। तो प्रभा जिद पे अड़ गई। प्रभा क्या हो गई, जिद पे अड़ गई और बोली नहीं मैं तो शादी करूंगी तो ली से ही करूंगी। तो क्या करा, जो सबके घर वाले करते हैं, प्रभा को कूट दिया। उनके घर वालों ने प्रभा को कूट दिया, तो प्रभा ही कुटी होगी आज। और जब आज कुटी है तो दर्द भी होगा शरीर, तो आवाज़ निकलेगी। तो इस तरीके से आप पूरा ये याद करोगे, ठीक है। सो ये मैंने आपको निमोनिक्स बता दिया। आई होप ये निमोनिक्स आप समझ सके होंगे, ठीक है। इस निमोनिक्स को दो तीन बार याद करोगे याद हो जाएगा, बहुत ही मज़ेदार है। अब हम इसकी एप्लीकेशन पे बात करते हैं। एप्लीकेशन क्या है? Element present below has higher SRP in electrochemical cell. वो तो सही बात है, जब ऊपर से नीचे इंक्रीज कर रहा है तो जो बॉटम पे या बेलो में होगा उसके सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोकेम मतलब स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होगी, ठीक है। सेकंड क्या है? Element having high SRP act as oxidising agent as it is reduce itself and oxidise other. Element जिसका एसआरपी ज़्यादा होगा, एसआरपी बोले तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, यानी जिस एलिमेंट का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा, यानी जो अपने आप को रिड्यूस कर सकेगा। अब अपने आप को रिड्यूस करेगा यानी अपने इलेक्ट्रॉन मतलब किसी और के इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, अपने आप को रिड्यूस कर रहा है तो दूसरे के इलेक्ट्रॉन लेगा ना, और दूसरे के इलेक्ट्रॉन कब लेगा, जब वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, तो वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो वो ऑक्सीडाइज होगा, तो ये एज अ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट काम करेगा। वो एलिमेंट जिसकी एसआरपी ज़्यादा होगी, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगी, वो दूसरे से इलेक्ट्रॉन छीनेगा, और दूसरे से इलेक्ट्रॉन छीनेगा तो उसे ऑक्सीडाइज करा देगा, तो इसीलिए वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। इसी तरीके से एलिमेंट जिसकी एसआरपी कम होगी, element with less SRP reduce other, दूसरे को रिड्यूस करेगा और खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा, इसीलिए रिड्यूसिंग एजेंट कहलाएगा, क्योंकि एसआरपी कम है इसकी, एसआरपी कम है तो अपने इलेक्ट्रॉन को जल्दी से छोड़ देगा, ठीक है, तो ऑक्सीडाइज हो जाएगा और दूसरे को रिड्यूस कर देगा। फोर्थ क्या है, element having lower SRP will displace element having higher SRP. वो एलिमेंट जिनका एसआरपी यानी स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कम होता है, वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में दूसरे एलिमेंट को जिसका एसआरपी ज़्यादा होता है उसको डिस्प्लेस कर देते हैं। जैसे एक रिएक्शन देखो, जिंक की मैंने सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिडक्शन सॉरी रिएक्शन कराई है, तो जिंक कहाँ पे आता है, अगर आप याद करो तो जिंक कहाँ पे आता है, ली के काका ने मांगी अलमारी मनी ज़मीन, तो ज़मीन क्या था, जिंक था, तो जिंक एच हाइड्रोजन से पहले आ रहा है और हाइड्रोजन का जीरो माना है तो जिंक का नेगेटिव हो जाता है, तो नेगेटिव है। हाइड्रोजन से हमें क्या करना है, हाइड्रोजन का पॉजिटिव यानी जीरो होता है, हाइड्रोजन का जीरो होता है, तो किसका एसआरपी ज़्यादा है, हाइड्रोजन का, तो जिंक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, देखो, ठीक है, ये रिएक्शन हो गई।
सो, आज की वन शॉट में बस इतना ही, ज़्यादा लंबी हम भी हम वन शॉट नहीं करेंगे कि आपके दिमाग में कुछ सेट ना हो। जितना हमने पढ़ा है अब आप इसको रिवाइज करना। नेक्स्ट इसका जो पार्ट टू आएगा वन शॉट का, उसमें हम Electrochemical series से डिस्कस करेंगे और वहाँ <coughs> सॉरी वहाँ पे 45 से 60 मिनट में जितना हम कवर कर सकेंगे वो करेंगे, फिर थर्ड पार्ट में भी हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। सो आई होप जितना आज की वीडियो में हमने पढ़ा आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वन शॉट में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हैं तो।